डे है rashtriya vayoshri yojana. देखते हैं क्या है ये। सो, वयोश्री योजना 2017 में शुरू हुई थी, जैसा कि मैं पहले भी डिस्कस कर चुकी हूँ। Ministry of social justice and empowerment से ये बिलोंग करती है। इसका जो मेजर मकसद है वो यही है कि फिजिकल एड्स और असिस्टेंट हमने प्रोवाइड करना है जी अपने जितने भी सीनियर सिटीजन्स हैं उनको, ठीक है, राइट, स्पेशली जो बीपीएल कैटेगरी से, यानी जो अफोर्ड नहीं कर सकते वो प्रोवाइड करना है, ठीक है। यहाँ पर हमने असिस्टेड डिवाइसेस या फिर फिजिकल एड वगैरह जो है, मैंने जिनके एग्जाम्पल अभी थोड़ी देर पहले दिए, वो हमें प्रोवाइड करना है, ठीक है। चाहे उनकी, उनको सुनाई नहीं दे रहा है तो उनको, उनको सुनने की कान वाली मशीन आती है, वो प्रोवाइड करना। अगर वो चल नहीं पा रहे हैं तो चलने के लिए असिस्टेंट प्रोवाइड करना मशीन वाला, ठीक है। सो ये सारी चीजें, ठीक है जी। अच्छा, अब यहाँ पर मैंने बोला अलिमको, मैंने आपको बताया, ठीक है। ये जो एक ऑर्गेनाइजेशन है या कॉर्पोरेशन है, ये इसकी हेल्प करेगी, इस पूरे मिशन में हेल्प करेगी along with ministry of social justice and empowerment, ठीक है। अलिमको एक पब्लिक सेक्टर यूनिट है, मैंने आप सभी को जो है बता दिया है, जिसकी फुल फॉर्म होती है artificial limbs manufacturing corporation of India, ठीक है। ये एक बेसिकली मिनी रत्ना है, ठीक है, एक सीपीएसयू है, ठीक है, पब्लिक सेक्टर यूनिट है, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर यूनिट, ठीक है, मिनी रत्ना में ये फॉल करती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से व्हील चेयर, कानों की मशीन, ऐसे चलने वाले डिवाइसेस, यहाँ पर जो है ये सारी चीजें प्रोवाइड करवाई जाती हैं, ठीक है। ये जो, जो भी प्रोवाइड करते हैं हम, ये, ये फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पर एक साल का मेंटेनेंस भी यहाँ पर प्रोवाइड करती है सरकार इसी स्कीम के तहत, यानी आपने कान की मशीन लगा ली और वो मान लो खराब हो गई तो मेंटेनेंस भी आपको इसी स्कीम के तहत जो है प्रोवाइड करवाया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने आपको बता दिया आइडेंटिफिकेशन वगैरह होता है, स्टेट गवर्नमेंट अपने अपने स्टेट में आइडेंटिफाई करती है कि जी कितने लोगों को कितना चाहिए, क्या क्या एड चाहिए, क्या क्या हेल्प चाहिए, स्टेट गवर्नमेंट वो बता देती है सेंट्रल गवर्नमेंट को और फिर ये हेल्प होती है, ठीक है। तीस percent of the recipient will be women, ये यहाँ पर जो है बोला जाता है इस स्कीम में, हर एक डिस्ट्रिक्ट में तीस परसेंट जो है वो वुमेन होगी। चलो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लेते हैं। एक इंसान must, must be more than sixty years of age, क्योंकि ये है ही सीनियर सिटीजन के लिए, तो आपकी उम्र साठ साल से ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है। मंथली पेंशन या फिर अगर आप कहीं से कोई आपकी इनकम आ रही है वो आपकी होनी चाहिए income of less than fifteen thousand, ठीक है। सो यहाँ पर पंद्रह हजार से कम आपकी होनी चाहिए जो भी आपकी इनकम अगर कहीं से आ रही है। आप बीपीएल कैटेगरी में फॉल करने चाहिए, बिलो पॉवर्टी लाइन, ठीक है। सफर फ्रॉम एज रिलेटेड, मतलब आपको ऑफकोर्स कोई बीमारी होनी चाहिए। अगर आप ये सारा तो है आपके पास बट आप ठीक हो तो आपको किस चीज़ की एड चाहिए, तो आपको असिस्टेंट नहीं चाहिए, ठीक है। सो बेसिकली आपको डेफिनेटली किस एज, एज से रिलेटेड कोई जो है यहाँ पर बीमारी होनी चाहिए, ठीक है। चलो इसमें क्या क्या डिवाइसेस दे रही है सरकार? हियरिंग एड्स, कानों में सुनने वाली मशीन है, ठीक है। वॉकिंग स्टिक्स जिससे आप चल सकते हो, स्पेक्टेकल्स, ठीक है। और इसके बाद elbow crutches, wheel chair, quad pods, tripods जो होते हैं, आर्टिफिशियल डेंचर्स, क्रचेस, वॉकर्स, ये सारी चीजें जो हैं सरकार देती है, ठीक है।
एप्लीकेशन ये एक थ्री टीयर स्ट्रैटेजी है जो कि यहाँ पर you know इसको विजन विजुअलाइज किया गया था कि हम बीपीएल सेक्टर्स के लिए वही सेम चीज़ है जो मैं हम ऑलरेडी बता चुके हैं, ठीक है। थ्री टीयर स्ट्रैटेजी है, तो यहाँ पर क्या क्या चीज़ें होने वाली है। सो <clears throat> बेसिकली यहाँ पर ये जो ओके, सो ये हम देख चुके हैं कि मिनिस्ट्री जो है यहाँ पर काम करती है with ALIMCO, this we have done. यहाँ पर फाइनेंशियल रिसोर्सेज भी प्रोवाइड करवाए जाते हैं एंड सेट प्रोसीजर और पॉलिसी गाइडलाइंस में, मतलब इट ऑफर्स। सो बेसिकली जब मैं मिनिस्ट्री और एलिमको की बात करती हूँ तो फाइनेंशियल रिसोर्सेज और ये हेल्प वगैरह जो है ये प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। मिनिस्ट्री मतलब इसकी इन सब सारी चीज़ों के लिए पैसा भी तो चाहिए ना, तो वो पैसा कौन प्रोवाइड करता है? मिनिस्ट्री पैसा देती है, ठीक है। चलिए, application committee at district level. तो बेसिकली यहाँ पर तीन टीयर्स है, यानी तीन अलग अलग उसमें जो है लोग काम कर रहे हैं। एक तो मेन सेंटर लेवल पे मिनिस्ट्री काम कर रही है, फिर एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी हमने कमेटी बना दी ताकि लोगों की हेल्प हो, और उसके बाद यूटी और you know उसके बाद जो है कुछ नोडल डिपार्टमेंट्स बना ली जो अपने अपने स्टेट्स में काम करेंगे, ठीक है। सो अगेन डिस्ट्रिक्ट लेवल पर है, अगेन ये जो है यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट लेवल जैसे सीएमओ वगैरह है तो ये सारा काम वाम देखेंगे। अगर मैं नोडल डिपार्टमेंट्स की बात करूँ तो नोडल डिपार्टमेंट्स में भी स्टेट वगैरह जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यहाँ पर जो है government of India has the right to reallot the districts whenever it is necessary, और स्टेट वाइज जो है यहाँ पर लोगों को अपॉइंट कर लिया जाता है कि जी आप इस स्टेट में काम करोगे, आप इस स्टेट में काम करोगे, आपके नीचे इतने डिस्ट्रिक्ट्स हैं, आपके नीचे इतने डिस्ट्रिक्ट्स हैं। मेजरली ये हेल्थ डिपार्टमेंट से ही होते हैं ये ऑफिसर्स जिनको अपॉइंट किया जाता है इस काम को पूरा करने के लिए, ठीक है। चलिए, सो, अभी तक एज पर सेंसस 2011, अभी अभी वाला तो सेंसस हुआ नहीं है, हो जाना चाहिए था, हम ऑलरेडी दो साल लेट हैं और अभी भी अता पता नहीं है कि कब आएगा सेंसस। चलो, there are 10.38 crore citizens country में एंड 5.2% ऑफ देम सफर करते हैं किसी ना किसी तरह तरीके की ओल्ड एज रिलेटेड प्रॉब्लम से। तो ये एक डेटा है, ठीक है। और यहाँ पर इट इज प्रोजेक्टेड कि ये जो नंबर है ये 2026 तक 173 मिलियन के आसपास जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। So that's a big number, है ना। सो ये हमें जो है डेफिनेटली केटर करना पड़ेगा। अब।